ठीक है सर, यूपी सरकार का सबसे बड़ा बजट आया है, कितना किसान इस बजट से खुश हुए, क्या कहेंगे इस बजट के बारे में?
भाई और एक महीने में पता कर लियो किसकी जेब में पैसे आए। बजट कागजों में बनते रहते हैं, धरातल पे कम आवे। पहले कुछ सब्सिडी जो इक्विपमेंट आता था उस पे आती थी, लेकिन उसकी भी धीरे धीरे घटा दी। फसलों के दाम नहीं हैं, उससे किसानों को नुकसान हो रहा। क्या एमएसपी गारंटी कानून नहीं जब तक बन रहा तो एमएसपी पे फसलों की खरीद होगी, उसकी कुछ भरपाई हो सकती है? तेलंगाना की पॉलिसी है कि वे दस हजार रुपये एकड़ अपने किसान को सीधा देते हैं।
कौन सी है? Five
क्या बजट से उस तरह की पॉलिसी कोई है?
hello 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 hello
तो वो है नहीं। बजट में पानी फ्री देने की क्या बात कोई है?
hello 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 hello.
आप फ्री पानी देना चाहिए, उस पर काम करना चाहिए।
इसी पर ऑडियो चल, इसी पर आपकी कॉल चल रही है, इसी पर ये वो चल रहा है।
जी ठीक है सर, सत्रह हजार किसान पाठशाला की सरकार ने बात कही है और जो आवारा गोवंश है उसको भी इस बजट में बताया गया उनसे भी निजात दिलाई जाए किसानों को।
तो कॉल तो कॉल का।
अरे ये दिलवा तो, तो भाई उनसे निजात दिलवा तो, तो और देख लेंगे दो महीने में जो करार निजात तो ये पिछले साल से दिलवाते आ रहे वे तो मरने लग रही। जहाँ गौशाला ये बन रही, क्या उनका तीस रुपये में सौ रुपये में कोई भला हो जाएगा गाय का? तैंतीस रुपये शायद मिल रहे तो उसमें कोई भला होने वाला है?
तो जितनी किसान ने
एक मुर्गी नहीं छकती उसमें इतने पैसे में।
जितनी किसान ने अपेक्षा करी थी वो उसी अपेक्षा के हिसाब से बजट आया।
देखो कुछ नहीं है, जब तक किसान को फ्री पानी नहीं होगा उस पर काम करना चाहिए, सोलर पे काम करना चाहिए इनको, हमारी एनर्जी बचेगी, उन पे काम करना चाहिए। हॉर्टिकल्चर पे काम करना चाहिए, बागवानी के ऊपर उस पर काम करना चाहिए। जो किसानों का भुगतान नहीं हो रहा उस पर काम करना चाहिए। झूठ कह रहे कि गन्ने पे हमने रिकॉर्ड भुगतान कर दिया, गन्ने पे ये देश को गुमराह कर रहे हैं। गन्ने का भुगतान सरकार नहीं करती, गन्ने का भुगतान शुगर मिल करती है। हम गन्ना डालते हैं, वो भुगतान करती है। सरकार की जिम्मेदारी है कि हमारा टाइम पे भुगतान करवा दे ना। सरकार रेट बढ़ाती, रेट बढ़ाने पे भी उनको पैसे नहीं देने पड़ते। वो तो चिन्नी बिकते हैं, वे पैसे देते हैं।
क्या कोई विरोध किसी तरह का किया जाएगा इस
नहीं नहीं, हमारा विरोध क्या, हमारे तो रोज प्रदर्शन और होते हैं, बिल्कुल करेंगे और इनको कहेंगे कि आप ये सुविधाएं करो। वो अभी शाम तक पूरा आ जाएगा कि कितना किस उसमें अलॉट हुआ है, उसका फंड कहाँ जाएगा। वो बिल्कुल हम सरकार को चिट्ठी लिखेंगे कि उसमें आवंटन ये ये चीज़ें उन पैसे का करें।
ठीक है सर।
ठीक, thank you.
आओ जी भैया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ।